हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे एक्सरसाइज 2.6 का Question number-4। तो Question number-4 क्या कहता है? A two wheeler cover a distance of 53.3 kilometre in 1 litre of petrol. एक टू व्हीलर है, मोटरसाइकिल होगी, जो कि इतना डिस्टेंस कवर करती है 1 लीटर पेट्रोल पे। आगे कहता है how much distance will it cover in 10 litre of petrols. 1 litre में इतना डिस्टेंस कवर करती है तो 10 लीटर में कितना डिस्टेंस कवर करेगी। आसान सा क्वेश्चन है, इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं। जैसे अगर 1 लीटर में हम मान लेते हैं कि 2 किलोमीटर चलती है तो 2 लीटर में कितना चलेगी, यानी इसको दुगना चलेगी, यानी 4 किलोमीटर। तो इसी तरह से अगर हम 3 लीटर में देखें तो कितना चलेगी, इसका 3 टाइम्स 6 किलोमीटर। तो इसी तरह से जब 10 की बात करेंगे तो ये कितना चलेगी, 1 लीटर में अगर 2 किलोमीटर चल रही है तो 10 लीटर में 20 किलोमीटर चलेगी। यानी हमने क्या किया, 10 से मल्टीप्लाई किया। तो इसमें भी क्या करना पड़ेगा हमें, इसमें 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन इसका चूंकि लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है तो आंसर भी लैंग्वेज में लिखेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, distance cover in 1 litre petrol. 1 litre petrol में कितना डिस्टेंस कवर करता है, 53.3 किलोमीटर। अब यहाँ पे देखो distance cover in 10 litre petrol कितना होगा, यहाँ पे इसको हम 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 53.3 इंटू 10 किलोमीटर। अब यहाँ पे देखो, जब भी हम 10 100 किसी से भी मल्टीप्लाई करें, 10 100 1000, तो जो डेसिमल होता है ना वो उतने ही नंबर आगे शिफ्ट हो जाता है। जैसे यहाँ पे एक ही जीरो है तो एक नंबर आगे शिफ्ट होगा, अगर यहाँ पे 2 जीरो होते तो 2 नंबर आगे शिफ्ट होता, इसी तरह से अगर 3 जीरो होते तो 3 नंबर आगे शिफ्ट हो जाता। तो यहाँ पे ये जो है ना आगे शिफ्ट होगा, अब चूंकि आगे कोई नंबर नहीं है तो इसका मतलब ये डेसिमल हट जाएगा, तो यह आएगा 533 किलोमीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।